आज हम बनायेंगे मटर पनिय के जैसा अंदा करी नमस्कार दोस्तों अंदा वनाने के लिए मैं यह ले लिया है अंदा अब उसको फोल लेंगे एक डोगय में इमें ने साथ अंदा दोल लिया है इसमें दालोंगी आठाशमाच से भी कम नमक दो को अच्छे बहला एंद को इसमें दूसरा बबतन लेलें एक निसमें लुटन के लिए थोड़ी न्ढ़ डी में अंदे को पानी कर लिया है अब इसमें रगदै अब बहला कार्ण की अच्छे लगया अब इसमें लगा लगा दो फ्टन वगया इसको हाइक निगा आप दे मिट्शा जरं ऺंगिए एक पेन में गरम कालिया है इसमें डाल पूरी थेले में सभी सीजों को दाल लें दाल दो इसको तो ।क प continues है इस्कारी पनाने के ळाल्य अजै कि मानय श्र्द शबआपन इसमनों सभी सब्सक्राइब कि शुब komplett अपिके तил दींगे विरह एन्ड हो गाई है और गळाव था ठंडा होने रहां कि अब अब अमें अच्छा में टाल के पीस लूँगे नहीं मने मेरे पीछ गई है अब मेरी अच्से से पाग गई है अब में इसको पनीर के ज़जिए सब पीसे सरा करें गगी अब मेने अन्ड को काट लिया है अब ये बड़ी शमयल्ज तेल हमारी कर दम हो इसमें डाली पॉटर।र। एक शबड़ी पॉटर। रालमिस पॉटर। एक समया पॉटर। ये फिसंगर। और दालूगी मैं टेट समय। समय का लामक। तो से तेल सौने तक पकाएंगे। तो मसाला पकी ही है। तो दालए पकाने कि मिनी के लिए इसमें रखकर लगा दूँ और दो मिनी मिन पका लिया है जिसमें मसाले के साथ हमारी आलो भी पक गई है अब इसमें डालो मत्र पनीर के जैसा हमारी अंडे की सब्जी बंते रेदी है यह खाने में भी बहुत स्वाद होती है पता नहीं लगती है अंडा है अगर अच्छा लगी तो लाइक और सब्सक्राब्स जरूर करना इसमें डालने में थोड़ा साहरा दनिया की बन गई है हमारे बिल्कुल मतर पनीर के जैसे अंडा कडी खाने में बहुत स्वागिस्त होत यह रही है बन्दोर कार रखाने में भी तो लुषने में और स्वादी भूस्वार झाने में इसना फ्नाफ़ घर रिया क के टूदी है जच्ट सकते हैं वूगत यह भी बहुत सब्सक्ति के बाता है